Hello everyone, very welcome to UGC NET Adda247. This is Anjali, your mentor for Paper 2 Education. So finally हमारे पास हमने देखा है कि UGC NET paper 2 Education का रिजल्ट आया, इतनी हाई कट ऑफ गई एंड उसके बावजूद भी हमारे पास काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छा मतलब किया है एंड उन्हीं स्टूडेंट्स में से कुछ एक हमारे पास आज सामने बैठी हैं जिनका नाम है परवीन बानो। तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस परवीन बानो, आपने 99.92 परसेंटाइल स्कोर किया है इन पेपर 2 एजुकेशन। आप अपने बारे में खुद कुछ बताएं इससे पहले कि मैं कुछ बोलूं।
Thank you so much ma'am, it's it's an honour. वैसे मैं अपने बारे में क्या ही बोलूँ, मेरा इंट्रोडक्शन तो आपने दे ही दिया है फिलहाल के लिए। सो, मेरा नाम परवीन बानू है, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ, कोलकाता। एंड uh, मैंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है एंड मास्टर्स किया है इंग्लिश में। आफ्टर दैट मैंने बीएड स्पेशल एजुकेशन में परस्यू uh, किया है एंड फॉलोड बाय एमएड, जो मेरा स्पेशलाइजेशन विजुअल इम्पेयरमेंट का रहा है। तो इसके बाद I have attempted for this exam and बस मैम ने जैसा बताया।
ओके, अच्छा, तो जैसा कि आपने मुझसे बोला था कि आपसे ज्यादा ये आपके पेरेंट्स का ड्रीम था कि आपका jrf क्वालिफाई हो जाए, तो कैसा लगा? अच्छा, सबसे पहले जब आपने अपना रिजल्ट देखा और पेरेंट्स को बताया, क्या रिएक्शन रहा आपका, उनका?
वेल, हाँ, ये बात सही है कि ये मेरे पेरेंट्स का ड्रीम है, मेरे पेरेंट्स, माय सिस्टर, तो ये उनका ड्रीम था क्योंकि बचपन से मुझे ऐसा लगता था ना आफ्टर एवरी डिग्री की बस अब और नहीं पढ़ना है, अब और नहीं पढ़ना है। तो they wanted me to like be an assistant professor, फिर पीएचडी करूँ, ये मेरे पापा का बहुत बड़ा सपना है। तो अ, पहले तो मैंने खुद उस रिजल्ट को तीन से चार बार देखा, कंफर्म किया कि मैंने सही पढ़ा कि नहीं, कि कहीं गलत तो नहीं पढ़ रही हूँ। So I cross check it for like multiple times, then उनको भेजा मैंने and they were like happy. Everybody has like happy tears थे सबके आंखों में, हम सब बहुत खुश हैं। तो मतलब it was like beyond any explanation, मुझे नहीं लगता किसी वर्ड से मैं बोल सकती हूँ। या दे आर वेरी हैप्पी, बहुत ज्यादा खुश।
Yes.
They are far from me right now कि हम इन पर्सन नहीं मिल पाए, बट यस बहुत जल्दी मिलूंगी उनसे मैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो आप उनकी वो जो स्माइल थी, अ, वो विटनेस अभी नहीं कर पाए, लेकिन जब आप घर जाओगे तब वो स्माइल आपको देखने को मिलेगी उनके चेहरों पर। बिकॉज
देखा है but that's not enough, in person देखना जरूरी है।
मुझे भी याद है जब मेरा, अ, क्वालिफाई हुआ था एग्जाम, तब, अ, स्पेशली फादर के चेहरे पे जो स्माइल होती है ना, मतलब वो बहुत ही अलग होती है। बिकॉज नॉर्मली क्या होता है, मम्मियों को हम स्माइल करते हुए देखते हैं, बट, अ, वो फादर के जो एक्सप्रेशन होते हैं वो बहुत ही, अ, बहुत ही स्पेशल होते हैं, बहुत ही ज्यादा स्पेशल।
मतलब आई कांट लाइक एक्सप्लेन कि उस टाइम पे जो सिचुएशन था ना, हम सब वीडियो कॉल पे बात कर रहे थे, my sister, me and my father, father and my mom. मतलब हर किसी का अलग अलग रिएक्शन था, but we had mutual feelings कि एवरीबॉडी वाज सुपर हैप्पी। तो हाँ, मैं चाहती हूँ कि इन पर्सन जाके मैं विटनेस करूँ। अभी तक मैंने सेलिब्रेट नहीं किया है, even after like this exam का रिजल्ट आने के बाद भी मैंने अभी तक सेलिब्रेट नहीं किया। या वेटिंग टू गो होम, घर जाने की जल्दी है।
कोई बात नहीं, सेलिब्रेशंस तो अब होता रहेगा। और अभी आपका कौन सा अटेम्प्ट था? I think it was not your first attempt.
नहीं, it was not my first attempt, लेकिन टेक्निकली मैं इसको फर्स्ट अटेम्प्ट मानती हूँ क्योंकि पढ़ने के बाद मैं एक ही बार गई हूँ। <laughs> uh, पहले दो अटेम्प्ट्स में आई कुड नॉट स्टडी, क्योंकि पहला वाला अटेम्प्ट ऐसे ही लिया था कि मुझे क्वेश्चन पैटर्न्स वगैरह देखना था कि एग्जाम कैसा है, अटेम्प्ट कर भी पाऊँगी कि नहीं। सेकेंड अटेम्प्ट में आई वाज सीरियस, लेकिन uh, मेरा फाइनल ईयर का एग्जाम था एंड एग्जाम का डेट जब था it was like immediately after my final exam, तो उसके लिए मैं प्रिपरेशन में ले नहीं पाई। बट uh, उसका स्कोर जैसे आया था, as I was telling you कि जितना स्कोर था तो उस पर मैं थोड़ा सेटिस्फाइड थी कि हाँ, इनकेस मैं प्रिपेयर प्रिपरेशन लूँ तो मैं कर सकती हूँ।
अच्छा, आपका अगर मैं बात करूँ, पेपर वन ज्यादा स्ट्रांग रहा है या फिर पेपर टू?
मैं शेमलेसली बोलूँगी paper two. I was always scared of, क्योंकि मैथ से डिटैच हुए बहुत साल हो गए, तो paper two was always strong for me.
अच्छा, एजुकेशन सब्जेक्ट के जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना, मैक्सिमम मैं सबके मुँह से सुनती हूँ मैथ से बहुत ज्यादा डर लगता है उनको।
स्पीकिंग डर नहीं था, लेकिन मैथ्स के लिए प्रैक्टिस बहुत चाहिए, क्योंकि आफ्टर सर्टेन इयर्स गैप हम एकदम से दो तीन क्लासेस अटेम्प्ट करके हम प्रिपरेशन लेके नहीं जा सकते, ऑनेस्टली स्पीकिंग रेगुलर प्रैक्टिस चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म
एंड uh, जहाँ तक कि मेरा था कि क्योंकि वर्किंग भी थी, इतना टाइम मिलता नहीं था, तो प्रैक्टिस तो uh, पहले तो मैंने बहुत uh, कोशिश की कि फॉर्मूलाज याद करूँ, ऐसे करूँ, तो मैंने वो बेसिक लेवल पे रखा कि इनकेस मत हाँ, मैंने ज्यादा स्ट्रेस आउट नहीं किया खुद को।
हम्म ओके।
पहले एक महीने मैंने बहुत स्ट्रेस आउट किया कि हाँ ये भी करना है वो भी करना है, but when I was not able to do it, मैंने उस चीज को डिवीजन कर लिया कि अगर मुझे एक चीज बहुत स्ट्रेस आउट कर रही है तो वो मैंने लेटर टाइम के लिए रखा कि अगर इनकेस मुझसे बाकी चीजें हो गई तो then I will focus on it, then I will give it time.
हम्म
लेकिन मैं एंक्शियसली नहीं प्रिपेयर किया उसको।
अच्छा,
यस।
ना नहीं, बट मुझे एटलीस्ट ऐसा लगता है कि मैथ्स में आप कुछ करो ना करो, एटलीस्ट डीआई आपको थोड़ा कर लेना चाहिए।
मैथ मैंने पूरा नहीं छोड़ा था। अ, मैंने जैसे कि आपको कहा कि मैंने फॉर्मूलाज प्रैक्टिस करे थे, फॉर्मूलाज मुझे याद थे क्योंकि I was good in math till like twelfth, क्योंकि मेरा साइंस बैकग्राउंड का था। बट ग्रेजुएशन मास्टर्स उसके बाद ना it was like completely detached, कोई कनेक्शन नहीं।
ओके। हम्म हम्म
बट मेरी रीजनिंग अच्छी थी, तो रीजनिंग एंड लॉजिकल रीजनिंग जो थी मैंने वो अटेम्प्ट किया और उसका मैंने प्रिपरेशन भी किया, अच्छे से कर लिया था वो पार्ट। एंड डीआई का वाज लाइक पांच अगर क्वेश्चंस आते हैं तो अगर मुझे दो भी आ जाए दैट विल बी बेनिफिशियल। तो मैंने कोई क्वेश्चन इसलिए नहीं छोड़ा था।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मैं कुछ कुछ फॉर्मूलाज याद करके गई थी कि हाँ इनकेस की कुछ भी चीजें आती है कि एकदम इजी हो, ऐसा ना हो कि मेरे पूरे दो के दो मार्क्स चले जाएं just because I did not attempt.
हम्म हम्म। Okay, so आपके अकॉर्डिंग क्या लगता है कि अगर कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो बहुत ही बिगिनर है, वो बहुत ही एक इनिशियल स्टेज पर है, तो उसको आइडियली कितना टाइम लग सकता है एग्जामिनेशन को क्रैक करने में?
स्पीकिंग अगर बिगिनर है तो कंसेप्ट क्लियर करना चाहिए सबसे पहले, क्योंकि अभी के भी पैटर्न्स में अगर हम लोग पिछले कुछ साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखें तो कंसेप्चुअल मैम बहुत क्वेश्चंस करते हैं कि आपको टू पॉइंट पता हो ना हो डजेंट मैटर।
हम्म, बिल्कुल। हम्म
जैसे कि स्पेसिफिकली रिसर्चर्स की बात करें, रिसर्च के पार्ट में बहुत सारे ऐसे वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछ लेते कि अगर आपको स्टैटिस्टिक्स क्लियर नहीं है, अगर आप था कौन से रिसर्च प्रपोजल में कैसे मतलब आपको चीजें पुट करी जाती है कि टॉपिक वाइज हाँ बता दो ये कौन सा रिसर्च है।
हम्म हम्म।
सो बस फैक्ट्स रट के कुछ नहीं होगा, तो कंसेप्ट क्लियर करने के लिए you need good amount of time. तो सिक्स मंथ्स अगर वो गैप मिल रहा है हमें एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम में, आई थिंक ये पूरे सिक्स मंथ्स आपको चाहिए। बिगिनर को तो if like they need to take one year then also good, लेकिन कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए बिकॉज हमारी जर्नी वहीं पे खत्म नहीं हो जाती कि वी आर क्रैकिंग jrf और नेट एंड देन फिर ठीक है, फिर सब कुछ हटा दिया, it's not gonna work.
यस, मैं वही अपने लर्नर्स को बोलती हूँ कि आप अ, आपको अपनी अप्रोच बदलनी पड़ेगी, बिकॉज पहले मैंने काफी ज्यादा ऐसा ट्रेंड देखा है कि लोग सिर्फ पीवाई क्यूज पीवाई क्यूज करके जा रहे हैं एंड तुक्के से उनका नेट भी बाय चांस क्लियर हो जा रहा है, बट उस सर्टिफिकेट का वो अपनी लाइफ में कुछ कर नहीं पाएंगे। सो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपको एक बार होनी ही चाहिए अपने पेपर के।
True sir, true ma'am. Actually मैंने ये चीज देखी है, I am like I agree with you कि बहुत से लोग बोलते हैं कि पीवाईक्यूज करके जाओ, पीवाईक्यू से हमें कॉमन मिलते हैं।
हम्म हम्म
इनकेस लाइक हम इस बार के क्वेश्चन की बात करें, ऐसे बहुत से सेक्शंस थे जैसे कि यूनिट सेवन टू यूनिट नाइन ना हम बहुत हल्के में लेते हैं। देयर वर मेनी क्वेश्चंस जो कि मैनेजमेंट, एजुकेशन मैनेजमेंट से बहुत सारे क्वेश्चंस आए और बारीकी के क्वेश्चंस आए।
बिल्कुल।
हम बहुत से टाइम है ना वो स्किप कर देते कि चलो चलो इस पे तो क्वेश्चन था, बट इट हैपेंड कि उनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आए।
हम्म
दो तीन क्वेश्चंस तो मुझे याद थे जो कि आए थे फ्लैंडर्स के मॉडल से आए थे। So these were the parts कि हम ठीक है चलो सिक्स पोर्शन तक अच्छे से कर लेते हैं, फिर तो कुछ आ ही जाएगा। So it's not gonna work. Previous year question हमें हेल्प करता है रिवीजन में और एक आइडिया बनाने में कि हाँ हम रोड मैप कैसे बनाएं, कौन से टॉपिक पे फोकस करें, but that's not the ultimate thing, वही बस नहीं हो सकता है।
हम्म। अच्छा, तो आपके अकॉर्डिंग आप किसी भी यूनिट को स्किप कर सकते हैं क्या? आपने क्या कोई यूनिट ऐसी थी जो आपने एकदम स्किप कर दी हो?
मैंने कोई भी यूनिट एक भी अ, क्या बताऊं, सेक्शन मैंने स्किप नहीं किया। अगर ज- जैसे कि मुझे कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, इन जनरल ये पहले पहले ना फिलोसफी वाले पार्ट के साथ मेरे साथ हुआ कि मुझे समझ नहीं आ रही थी ज़्यादा, तो मुझे लगा कि अगर मैं स्किप कर दूंगी and this is a very scoring part, तो मैंने कहा कि इसमें से क्वेश्चंस आते ही हैं, तो what I did is like मैंने उस चीज़ पे ज़्यादा टाइम दिया जो मुझे समझने में नहीं आ रहा था। एंड पहले का एक महीना मैंने उसी पे दिया, because the first class, मतलब जब हम पहले क्लासेस अटेम्प्ट करते थे मेरे साथ बहुत सारे क्वेश्चंस होते थे मैम से, मैं बहुत परेशान करती मैम ये वाला फिर से रिपीट कर देना। तो मुझे लगता है कि हम कोई पार्ट स्किप नहीं कर सकते हैं। अगर फॉर बेसिक क्लैरिफिकेशंस भी, अगर हाँ ये चीज़ मैम मैं बताना चाहूंगी सबको कि अगर जैसे कोई यूनिट हम छोड़ना चाहते हैं, सो इन that case हम कर सकते हैं कि उस यूनिट के जो पीवाईक्यूज हैं उसको एटलीस्ट देख के जाएं। अगर पूरा थरोली भी नहीं पढ़ रहे उसके पीवाईक्यूज हम देख लें।
ओके, सो एंड इस बार का अगर मैं एग्जामिनेशन का ट्रेंड भी देखूं तो इस बार हमको काफी अच्छा ज्यादा अच्छा खासा डिवीजन देखने को मिला है। इनफैक्ट हर एक यूनिट से उन्होंने कुछ ना कुछ पूछा जरूर है। सो, ये हो सकता है कि बाय चांस आपने जो यूनिट स्किप की उससे आपको इजी क्वेश्चंस देखने को मिल जाए, तो फिर तो ये आपका अल्टीमेट लॉस हो सकता है। ओके।
इवन कुछ कुछ लास्ट में यूनिट्स थे मैम जो हमने लास्ट में एकदम लास्ट लास्ट में रिवीजन करें। There were two like advantages जो लास्ट में करने के उसमें आए कि वो ना रिकॉर्डेड सेशंस जब हम सुनते हैं तो ना एकदम क्लैरिटी रहती है। जैसे कुछ कुछ मॉडल्स में ना बस नाम पूछा था उन्होंने, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कि एग्जैक्ट बस आपको नाम चाहिए, तो अगर मैं स्किप कर देती तो मेरे दो दो चार मार्क्स चले जाते आराम से।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ओके, सो पीवाईक्यूज तो चलो हम लोगों ने बात कर ली। अच्छा, ऐसा हो सकता है कि अगर बिना पीवाईक्यूज के कोई सिर्फ थ्योरी थ्योरी बहुत ही डीप अंडरस्टैंडिंग के साथ जाए तो बिना पीवाईक्यूज के क्या एग्जाम क्लियर हो सकता है?
पीवाईक्यूज के मैम इन केस वही बात है कि अगर लक के भरोसे नेट निकल जाए तो फिर वो हो सकता है, बट पीवाईक्यूज हमें एक, जैसे मैंने बोला, रोड मैप बना के देता है कि कौन सा फोकस एरिया है, कौन से एरियाज में कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन से में ज्यादा वेटेज है।
<laughs>
तो पीवाईक्यू हमें हेल्प करता है कि हाँ कौन से यूनिट को हम ज्यादा सीरियसली पढ़े और कौन से को थोड़ा सा लाइटली पढ़ सकते हैं, क्योंकि बहुत से टाइम पे nta की जो सिलेबस है मतलब हमारे नेट का, उसमें बहुत सारे पार्ट्स मेंशन नहीं होते हैं, लेकिन जब हम पीवाईक्यूज देखते हैं कि अच्छा ये तो मेंशन नहीं था लेकिन हाँ पीवाईक्यूज में बहुत बार रिपीट हुए क्वेश्चंस, तो उससे प्रैक्टिस हो जाती है। एंड मेनली मैंने जो किया था पीवाईक्यू मेरे लिए इतना हेल्पफुल था कि रिवीजन का मुझे टाइम नहीं मिलता था, तो मैं वो करती थी कि मैं हमेशा at the end of the week वो पीवाईक्यूज में देखती थी बैठ के। तो पीवाईक्यूज चाहिए रिवीजन के लिए और प्रैक्टिस के लिए, मुझे लगता है कि दैट्स इंपॉर्टेंट।
हाँ, सो पीवाईक्यू से बेसिकली ये होता है कि जब आप रिवीजन करने जाते हो ना तो आपको वो टॉपिक बहुत हाईलाइटेड तरीके से आपको दिखता है कि अरे इससे मैंने क्वेश्चन देखा था। सो वो आपका जो फोकस होता है वो और ज्यादा बढ़ जाता है उस टॉपिक से। सो रिवीजन करने का तो बेस्ट जो तरीका है वो पीवाईक्यूज के थ्रू है। PYQs basically for revision.
यस, एंड मुझे लगता है कि बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होते हैं ना जो हम पढ़ते पढ़ते भूल जाते हैं।
हम्म हम्म।
पीवाई क्यू नहीं आया, हमें याद नहीं आया, so we can like market कि हाँ इसको अब पढ़ना है जाके, नहीं तो फिर नहीं आएगी रात को।
हाँ ओके अच्छा दो बहुत ही एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चंस हैं जो सभी स्टूडेंट्स पूछते हैं।
That's the
आपने नोट्स कैसे बनाए? नोट्स नोट्स बनाए थे कि नहीं?
तो यूनिवर्सल होता है, मैंने बहुत बारी क्लास में भी देखा है। तो म- मैंने खुद के नोट्स बनाए थे क्योंकि आ, मैं ना थोड़ा टेक सावी होके नहीं पढ़ पाती हूँ, तो मुझे अपने थरो नोट्स चाहिए थे। तो मैं या तो प्रिंट आउट्स निकाल लेती थी खुद के लिए जितना हो सकता था, और जितना हो सकता मैं हैंड रिटन नोट्स लिखती थी, क्योंकि मुझे तो मेरा note is always like very pretty to look at. तो मुझे वैसे पढ़ना पसंद था इन जनरल, बहुत इलेबोरेटेड वे में, क्योंकि कोई भी पॉइंट्स में मिस आउट नहीं करना चाहती। तो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, लेकिन बहुत से लोग करते हैं डायग्राम्स बना के पढ़ते हैं, दैट इज आल्सो हेल्पफुल। तो मुझे लगता है नोट अबाउट आपको जैसे पढ़ना अच्छा लगता है, आप जैसे चीजें मेमोराइज कर सकते हो, याद कर सकते हो, तो उस हिसाब से है।
हम्म
There is no like particular hard and fast rule कि आपको ऐसे ही बनाना है तभी आपका नेट क्लियर होगा या jrf क्लियर होगा। तो इट्स अप टू यू पढ़ना है।
हाँ सो तो कुल मिला के नोट्स ऐसे बनाओ कि आपका टाइम वेस्ट ना हो।
बिल्कुल ट्रू, बिल्कुल टाइम।
हम्म
और अगर टुवर्ड्स द एंड आपको नोट्स बनाने का मौका ना मिले, आप प्रिंट आउट्स निकालो, उस पर हाईलाइट कर लो important points, that's what you do.
हम्म हाँ because मैंने देखा है काफी स्टूडेंट्स को नोट्स बनाना नहीं पसंद, तो वो डायरेक्टली प्रिंट आउट निकलवाते हैं, हाईलाइट, या फिर वो इतने बार मल्टीपल रिविजन्स कर लेते हैं कि उनको सब कुछ ऑलरेडी माइंड में बैठ जाता है, और जो अ, बहुत ही कम कुछ पॉइंट्स होते हैं वो अपने सेपरेट नोटबुक में नोट कर लेते हैं।
या तो फिर वही करते पीडीएफ में हाईलाइट कर लो।
हम्म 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 हम्म। अच्छा सो
द एंड हाँ, for five units I did not get much chance कि मैं बैठ के नोट्स बनाऊं या फिर उसको लिखूं किसी जगह पे। तो जब मैं इन बिटवीन वर्क जब मैं पढ़ती थी तो what I used to do is PDF में हाईलाइट कर लेती थी, और जब फ्री टाइम मिलता था तो I used to listen to the classes, मतलब डबल स्पीड पे सुनती थी दो से तीन बार, and it was like sufficient याद करने के लिए या फिर समझने के लिए।
ओके सो आपने रिविजन्स कितने रिविजन्स किए, क्योंकि रिविजन्स तो बहुत इंपॉर्टेंट है।
बहुत ज्यादा, क्योंकि पहले पहले जब स्टार्टिंग में मैंने बहुत सारे क्लासेस लाइव अटेंड करे थे, तो फिर उस टाइम पे थिंग वाज कि मैं हर वीक रिवीजन करती थी, पर डे तो करती ही थी कि जो कंटेंट पढ़ाया जाए हर वीक, इट वाज लाइक कि पूरे वीक का रिवीजन करो, देन नेक्स्ट वीक दोनों वीक का रिवीजन करो, सो इट वाज लाइक एक चेन में चलता जाता था।
हम्म
But towards the end revision मुझे थोड़ा सा due to my hectic schedule तो हो नहीं पाता था ज्यादा, तो मैं वीकली रिवीजन करती थी, डेली रिवीजन नहीं हो पाता था। तो लेकिन हाँ, वीकली रिवीजन करना भी जरूरी था क्योंकि पहले वाली चीजें भूल जाते थे। खास करके तब हुआ जब हम रिसर्च में स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहे थे, क्योंकि स्टैटिस्टिक्स खुद ही इतने में इतना वास्ट चीज है कि उसको याद रखते रखते, तो what I used to do is like statistics पे फोकस करके रेस्ट ऑफ द थिंग जो था फिर मैं ओवर द वीकेंड वो सारी चीजें सम अप करती थी।
हम्म हम्म
सो या रिविजन मैंने ओवरऑल जो जून वाला अटेम्प्ट था उसके पहले मैंने दो बार रिवाइज किया था, एंड अगस्त के पहले तक एक और बार किया था, क्योंकि अगस्त के पहले आई- मतलब बहुत ज्यादा <laughs> प्रेशर था, थोड़े बहुत काम भी थे, तो नहीं हो पाया ज्यादा वन टाइम। तो टोटल थ्री टाइम्स रिवीजन में मानती हूँ मैं, मैंने इस बार का जो अटेम्प्ट था टोटल थ्री टाइम्स रिवाइज किया मैंने पूरा एडुकेशन का पेपर, ऑल यूनिट्स।
ओके, आपने रिसर्च की बात की है तो मुझे भी अब याद आ रहा है वो दिन रिसर्च हम लोगों ने लगभग I think twenty twenty five days सिर्फ रिसर्च ही पढ़ा था।
हर हर दिन दो दो क्लासेस होते थे एंड हम लोग सोचते थे कि बस अब और नहीं याद रह रहा है।
हम्म। <laughs> रिसर्च।
It was very helpful. I remember आपने एक एग्जाम के पहले भी जून अटेम्प्ट जो हमारा था, आपने एक क्लास लिया था एंड जस्ट टू समराइज कि हाँ ये ये चीजें इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो चीजें मैं मैंने बहुत ज्यादा स्किप कर चुकी थी क्योंकि क्लासेस लेने का टाइम नहीं मिलता था, तो मैंने वो देखी and there were two questions I guess हमारे जून अटेम्प्ट में वो आए थे कि एकदम से आपने क्लास में पढ़ाया एंड नेक्स्ट डे भी आया, it was like helpful, very helpful.
हम्म हम्म। Okay, so आप कितने घंटे पढ़ते थे? ये भी क्वेश्चन बहुत पॉपुलर है कि कितने घंटे पढ़े मैम?
आप मतलब सच बोलूं ना, मैं चौबीस घंटे में से सोलह घंटे नहीं पढ़ सकती। तो आई वोंट से कि जस्ट बिकॉज मेरा jrf अभी क्लियर हो गया तो मैं बोलूँ कि हाँ मैं सोलह घंटे सत्रह घंटे नहीं, इतना नहीं हो पाता था। म, अ, पहले स्टार्टिंग में I used to study a lot कि क्लासेस अटेम्प्ट करने के बाद एंटायर इवनिंग में करने के लिए, फिर टिल इलेवन मैं ज़्यादा देर तक खुद को एग्जॉस्ट नहीं कर पाती थी। टुवर्ड्स द वीकेंड के टाइम पे good amount of six seven hours उतना होता था। एंड लास्ट में मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिलता था, तो उस टाइम पे तो मैं करती थी कि वीकेंड के सुबह के नौ बजे से लेके रात के दस बजे तक आई हैव टू रिवाइज। तो ये टुवर्ड्स द एंड मैंने किया वीक डेज पे, क्योंकि it was like only four hours, अब मैं रिकॉर्डेड सेशन सुनूं या कुछ, तो इतना तो करना पड़ता था।
हम्म।
एंड इन बिटवीन क्लासेस के बीच में भी मैं मैनेज करती थी कि जैसे लंच आवर हो गया या फिर कुछ भी टाइम मिलता था ड्यूरिंग कुकिंग, मैं बस ईयरफोन्स लगा के अपनी सुनती रहती थी, या कहीं बाहर जाऊं तो या, या like I don't even know कि कितने घंटे मैंने पढ़ाई करी है, लेकिन हाँ I had put per day minimum five hours, minimum five to six hours working days पे, एंड uh, पूरे दिन मैं बता सकती हूँ कि वीक डेज पे, सॉरी वीकेंड्स पे, वीकेंड्स पे पूरा पैक्ड अप शेड्यूल रहता है।
एवरेज निकाल सकता है कुछ एवरेज?
सुबह उठो and then you start studying till eleven twelve और two P M, two P M at night, I am sorry two A M at night, तो कितना भी हो जाए जब तक होता नहीं था खत्म I have to study, because पूरे वीक डेज पे मुझे टाइम नहीं मिला।
भाई jrf क्वालिफाई करना है तो इतना तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। आप ये सोचो कि दो घंटे तीन घंटे पढ़ के आपका हो जाए, सो वो डिपेंड करता है, बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है वो।
नहीं, फर्स्ट ईयर्स मजबूरी में है तो ठीक है, because you are having things तो ठीक है, लेकिन हाँ if you are like making your schedule कि हाँ मुझे दो तीन घंटे ही पढ़ना है तो फिर नहीं हो पाता है।
hmm
म- मतलब there was a time I wanted to study more but I did not have time, तो it was very regretting also, और लेकिन फिर भी करना पड़ता था।
हम्म।
तो उस चीज को मैनेज करने के लिए मैं वीकेंड पूरा अपना उसी पे स्पेंड करती थी।
सो आपको कहीं ना कहीं से वो मैनेज करना पड़ेगा।
ओके। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, कोई अम, ऐसी टिप जो आप देना चाहोगे उन कैंडिडेट्स को, उन स्टूडेंट्स को जो अब अभी अपकमिंग दिसंबर साइकिल के लिए प्रिपेयर करने वाले हैं?
पहली चीज तो मैं ये बोलूंगी कि आ, हम होते हैं ना, मैंने बहुत बारी आ, मतलब ये चीज होता है हम सब में, because you we are humans, हम पूछते हैं कि आपने कैसे किया, हम भी वैसे करेंगे।
हम्म।
No, you can't like think कि हाँ इन्होंने जैसे कर लिया अब मेरा भी वैसे हो जाएगा। बहुत से लोगों ने आठ आठ नौ नौ दस बारह घंटे पढ़ाई करी है, बहुत से लोगों ने उतना टाइम नहीं किया है, बहुत से वर्किंग लोग हैं, तो हर किसी के सर्कमस्टेंसेस अलग होते हैं। तो आपको स्ट्रेटेजी ऐसे बनानी पड़ेगी सो दैट आपको समझ आए।
बिल्कुल।
मैं अठारह घंटे बैठी तो हूँ लेकिन मुझे समझ ही नहीं आ रहा छह घंटे के बाद, so that's not gonna work. हमें अपने हिसाब से शेड्यूल बनानी पड़ेगी, अपने हिसाब से स्टडी करना पड़ेगा, नोट्स हम अपने हिसाब से बनाएंगे। एंड एक चीज और मैं मतलब इस अटेम्प्ट में मैंने सीखा है कि we don't need to give up, क्योंकि मैंने एक टाइम पे इतना मतलब वो ज्यादा एंशियस फीलिंग थी हम में कि हाँ अब इतना डिले हो रहा है, समझ नहीं आ रहा है क्या होगा।
हम्म।
तो I thought I will drop and then the second moment I thought कि नहीं, अगर बाई चांस इसका पेपर जो है मुझे अच्छा लगा कि हाँ मैं कर सकती थी, so I will have a regret of a lifetime कि मैंने एक अटेम्प्ट मिस कर दिया। So you don't give up, you keep trying. अगर प्रिपरेशन नहीं भी है कि नहीं आधा प्रिपरेशन है, you never know exam hall में जाके क्वेश्चंस आपको कैसे ट्रिगर कर जाए कि आपको शायद आती।
हम्म।
So you need to take your chance and don't push yourself कि हाँ इसने इतने बार में कर लिया मैं क्यों नहीं कर पाई। It's not a race, you just have to perform the way you want. तो बस यही टिप्स हैं। <laughs> I am not good at giving tips. मैंने मेरी जो मेन स्ट्रेटेजी थी that was to be flexible, क्योंकि सिचुएशंस केप्ट चेंजिंग। लास्ट में मुझे जैसे रिवाइज करने के लिए ट्वेंटी डेज मिले थे, I did not have one month to revise. Twenty days में मैंने paper two and paper one both revision किया, बहुत सारे नए टॉपिक्स लर्न किए। So it was not in my plan. My plan was कि लाइक एक मतलब एग्जाम के एक हफ्ते पहले I will wrap it up, फिर एक हफ्ते तक मैं पीवाईक्यू प्रैक्टिस करूंगी, but it did not happen that way. तो ट्वेंटी डेज जो हमारे अगस्त वाले एग्जाम के ट्वेंटी डेज में I had to revise the entire thing. So you have to be prepared कि कुछ भी हो सकता है।
हम्म,
And that was my main strategy कि कुछ भी हो, I have to come up with a new plan. I cannot just give.
बिल्कुल। <laughs> ओके, सो आई थिंक मैंने सारे क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए हैं जो जनरली स्टूडेंट्स के मन में होते हैं कि नोट्स कैसे बनाना है, कितने घंटे पढ़ना है। सो, मैं बेसिकली ये बोलती हूँ कि सबकी अपनी अलग अलग स्ट्रैटेजी है। आपके दोस्त का jrf अगर तीन महीने में क्वालिफाई हो गया तो जरूरी नहीं कि आपका भी वही थ्री मंथ्स में ही क्वालिफाई हो जाए। हो सकता है आपको दो साल एक साल भी लग जाए। वो टोटली डिपेंड करता है कि आपका कितना वो बैकग्राउंड नॉलेज।
और मैम आई बिलीव जो मतलब आप भी अग्री करेंगे मुझसे, अगर हम पढ़ने के बीच में हैं, जैसे कि हम मास्टर्स कर रहे हैं, एम ए या एम एड कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, उसके बीच में अगर हम प्रिपरेशन लेना तो वो चीज़ें बहुत ज़्यादा फ्रेश हमारे दिमाग में रहती हैं।
हम्म। यस, बिल्कुल। हम्म।
उस पे अगर हम प्रिपरेशन लेने लग जाए एंड वी अटेम्प्ट, तो हम वो अच्छे से कर लेंगे। और तीन महीने की बात ये रही मैम, जिनका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो वो दो महीने में पढ़ के भी क्वालिफाई करवाएंगे, और जिनका कॉन्सेप्ट नहीं है they will like need more.
एग्जैक्ट। हाँ, उनको तो, अ, एक साल दो साल कुछ नहीं कह सकते।
Yes, that's true.
Okay, so, so that's it. Uh, thank you very much, Parvin, for joining us and wish you all the very, very best. और आप जल्दी से अपने पेरेंट्स से भी मिलें जाके और <laughs> ये जो खुशी है वो उनके साथ भी सेलिब्रेट करें, शेयर करें। एंड आपके आगे के क्या प्लान्स हैं बाय द वे?
ऑनेस्टली आगे के लिए अभी तो I be planning for PhD only. तो अभी मैम आपको पता ही है कि इतना लेट हो गया है ये रिजल्ट के लिए, मैक्सिमम एडमिशन वो हो चुके हैं टिल अगस्त एंड सितंबर तक।
हम्म,
So I be for the next notification and अच्छे से यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करना है।
हम्म,
एंड मीनवाइल अगर जो एग्जाम्स आते हैं उसकी भी प्रिपरेशन लेते ही रहते हैं। So there is no hard and core rule कि हाँ अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिली तो मैं छोड़ दूंगी, ऐसा कुछ नहीं। सो हाँ, तो बिल्कुल I look for it.
हम्म, नहीं, नहीं,
If I get a good opportunity uh, work wise, तो I will um, go for that. But yeah, I look forward to pursue my PhD क्योंकि ये <laughs> of course my parents want.
आपके फादर का ड्रीम है। <laughs> तो doctor Parveen Bano. <laughs>
Maybe someday, and I'll let you know the day it happens.
Yes.
I'll let
Uh, बहुत जल्दी आएगा वो ना, आज से तीन चार साल बाद ये दिन जरूर आएगा, I wish.
I want now. अभी अभी तो मुझे भी लगता है कि नहीं, I want it.
Okay then, wish you all the very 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 best for your future endeavours और that's it, thank you.
So much, ma'am.